नमस्कार। इस दीपावली के इस पर्व में वैसे तो आप लोगों से मिलना नहीं होता, लेकिन दीपावली के इस पर्व की वजह से मैंने सोचा कि एक वीडियो आप लोगों के सम, समक्ष रखूँ। और उससे पहले दीपावली की इस त्यौहार की आप लोगों को सभी को मेरे परिवार की ओर से हार्दिक शुभकामनाएँ। आशा करता हूँ कि ये पर्व आपके जीवन में खुशियाँ और आनंद लेके आपके जीवन में आए। तो सर्वप्रथम मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस त्यौहार में जब हम अपने बच्चों के संग इस त्यौहार को मनाते हैं तो एक शायद एक बच्चे वाला लुक हमारे दिलों में, एक बच्चे वाला भाव हमारे सामने जागृत हो जाता है और शायद हम लोग अपने बचपन की ओर उठने लगते हैं, हम लोग पटाखे तोड़ते हैं, फुलझड़ियाँ जलाते हैं, तो उस वक्त ऐसा लगता है कि हम भी एक बच्चे हैं और बच्चों की तरह उस बचपन को अपने जब हम याद करते हैं तो मेरे दिमाग में, जब मैं अपने बचपन की ओर देखता हूँ तो मेरे दिमाग में मेरा प्रथम स्कूल आता है, वो विद्यालय जहाँ से मैंने अपनी शिक्षा दीक्षा की शुरुआत की थी। तो उस विद्यालय की ओर जब मेरा दिमाग जाता है या मेरा ध्यान जाता है तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना उस विद्यालय का, उस परिवेश का एक झलक आप लोगों के सामने समर्पित करूं, आप लोगों को एक झलक समर्पित करूं, आप लोगों को उस विद्यालय से रूबरू करा सकूं। तो शायद बहुत से लोगों ने उस विद्यालय में अपनी शिक्षा दीक्षाएं ली होंगी। आप ही की तरह मैं भी उस विद्यालय का एक स्टूडेंट, अपना प्राइमरी प्राथमिक स्तर मैंने वहीं से अपने शुरुआत की थी। तो उस प्राथमिक स्तर की ओर मैं जब ध्यान में आता है, उस समय को जब मैं ध्यान में रखता हूँ तो दिल काफ़ी हर्षोल्लास से भर जाता है और शायद मैं उसी परिप्रेक्ष्य में एक वीडियो आप लोगों के सामने डाल रहा हूँ। तो मेरा बचपन का विद्यालय, तो चलिए उस वीडियो को देखते हैं। धन्यवाद।
तो ये है मेरा विद्यालय L W S girls inter college. इस विद्यालय इस विद्यालय के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। इस विद्यालय के लगभग जो भी इस वीडियो को देख रहा होगा शायद वो इस विद्यालय से पढ़ चुका होगा या पढ़ रहा पढ़ रहा होगा, और हो सकता है इस विद्यालय से, क्योंकि बहुत सी बालिकाओं ने शिक्षा ग्रहण की और उच्च हाँ, पदों पर भी आसीन हैं। तो इस विद्यालय की अगर हम बात करते हैं तो ये विद्यालय लगभग डेढ़ सौ वर्ष पूर्व लगभग अठारह सौ इकहत्तर में उन ऐनी बेडन द्वारा स्थापित, और ऐनी बेडन द्वारा उस समय इसलिए स्थापित किया था क्योंकि शिक्षा के प्रति बालिकाओं को एक अलग जलाई थी उनने, और उनको आत्मनिर्भर जागरूक बनाने के लिए इस विद्यालय का निर्माण किया गया था।
मिशनरियों द्वारा। तो मिशनरी इस विद्या इस विद्यालय का निर्माण तो किया, लेकिन अब ये अर्ध सरकारी के रूप में यहाँ पर पिथौरागढ़ के ज़िले में इस विद्यालय में शिक्षा का कार्य संपादन होता है। इस विद्यालय में जा अगर आगे की ओर जाते हैं तो इस विद्यालय में जीसस की एक प्रतिमा है। इस प्रतिमा के समक्ष प्रार्थना स्थल है। उस प्रार्थना स्थल यहाँ पर आ, सारी गर्ल्स यहाँ पर आकर प्रार्थना स्थल में अपनी प्रार्थना की एक्टिविटी करती हैं और इस एक्टिविटी के पश्चात ये अपनी क्लासों में प्रस्थान करती हैं। ये यहाँ पर क्लास यहाँ पर क्लासेस जूनियर सीनियर डिवीज़न के रूप में क्लासेस ली जाती हैं। जूनियर डिवीज़न में यहाँ पर नीचे की ओर भी कुछ कम कक्ष कक्षाएँ हैं और ऊपर के पाले में भी ऊपर जो पार्टीशन है उसमें भी अलग से कक्षाएँ संचालित होती हैं। और सीनियर क्लासेस जो हैं, इंटर क्लासेस जो सीनियर क्लासेस हैं वो नीचे की ओर इस विद्यालय से संचालित होती है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। इस विद्यालय में जब हम छोटे छोटे थे तो इसी प्रांगण के समक्ष एक टंकी हुआ करती थी, जो अभी शायद मैं दिखाऊंगा। उस टंकी से हम लोग छोटे छोटे थे तो अक्सर खेल कूद के पश्चात हम लोग यहाँ पर पानी पिया करते थे। ये देखिए, और इस विद्यालय से ही एक नीचे को रास्ता जाता है जो नीचे रोड है, उस रोड में मिलता है। तो ये विद्यालय जब हम नीचे की ओर जाते हैं तो इस विद्यालय में नीचे की ओर देखेंगे तो हम लोग साइंस की क्लासेस यहाँ पर नीचे की रास्ता बना हुआ है, यहाँ पर साइंस की क्लासेस इंटर की चला करती थी। और ख़ास बात यह है कि इन क्लासेस में आ, मेरी भी प्रथम बोर्ड ड्यूटी यहाँ पर मैंने अपनी प्रथम बोर्ड ड्यूटी यहाँ पर ही दी है। तो इस इससे नीचे की ओर जाते हैं तो ये विद्यालय की मेन सड़क सड़क से ये विद्यालय जुड़ा हुआ है, जिसका गेट भी यहाँ पर नीचे लगाया गया है, गेट भी है। और ये गर्ल्स के आने के पश्चात ये गेट यहाँ पर बंद कर दिया जाता है। तो उसके पश्चात फिर यहाँ पर से ऊपर की ओर हम आगे की ओर जाते हैं तो विभिन्न अभी तो शायद उस समय तो हम जब थे उस समय यहाँ पर एक कक्ष का निर्माण नहीं था, लेकिन अभी एक कक्ष का भी निर्माण हुआ है। ये दिख रहे हैं आपकी स्क्रीन पर, ये अभी जो नई बनी है यहाँ पर एक इंटर की क्लासेस के लिए और हाई स्कूल की क्लासेस के लिए विज्ञान प्रयोगशाला के रूप में इस कक्ष का निर्माण किया गया है। और ये जो शौचालय आपके सामने दिख रहा है स्क्रीन पर, ये उस समय गरीब जो लड़कियां थीं उनके लिए छात्रावास बनाया गया था, ताकि वो अपनी कम आय में भी यहाँ पर, जो अपनी कम पूंजी में भी यहाँ पर पढ़ सकती थी और अपने अपने आप को आत्मनिर्भर बनाती थी। और उनके उस हॉस्टल के समक्ष ही ये उस समय यहाँ पर किचन हुआ करता था। ये ता, ताजुब की बात है कि हम लोग छोटे छोटे थे तो हम लोग यहाँ पर देखते थे, यहाँ पर गर्ल्स रात को अपना प्रेयर करा करती थी, अपना काम किया करती थी। और ये जो नीचे की ओर ये टिन शेड बना हुआ है, यहाँ पर विभिन्न परीक्षाएं आयोजित की जाती हैं, जिसमें चयनित होकर लाभार्थी अपना अपने संस्थाओं में कार्यरत हैं। और इन इन हॉस्टल्स को काफ़ी दुख होता है इन हॉस्टल के इन कमरों को देखने पे मुझे कि इन कमरों में अब वो इनको मेंटेन नहीं किया गया है। पता नहीं क्यों मिशन के अधिकारियों द्वारा। और मेरा ये अनुरोध भी है कि अगर मिशन के अधिकारी इसको देख रहे हैं तो इन कमरों को लाइब्रेरी में परिवर्तित किया जाए, इन कमरों को फिर से एक छात्रावास बनाने की और इसको जागृत किया जाए। इतना हमारी शिक्षा के प्रति जो ये अलग जलाई गई थी कुछ जलाकर रखा जाए और इसको फिर से एक इस परिदृश्य को देखते हैं तो हमें वही बचपन, वही इन पीछे गलियों में घूमते हुए हम लोग, ऐसा लगता है कि हम ही लोग घूम रहे हैं।
पीछे का हिस्सा है जहाँ पर गर्ल्स के टॉयलेट लेटरिन बाथरूम बनाई गई हैं और रीमेंटेन करा के आगे किया जाए। ये
और ये यहाँ पर इसके सामने एक बाँस के पेड़ों का भी एक छोटा सा जंगल है और ये इसका किचन का परिदृश्य था उस समय। अब जो ये विद्यालय की कैंटीन के रूप में कार्य किया गया है। तो मेरा ये आप लोगों से अनुरोध है कि इस अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। अधिकारियों से उस ये आग्रह है कि समाज की उन प्रतिष्ठित इमारतों का जिनका उपयोग आज भी विभिन्न कार्यकलापों के लिए किया जा सकता है तो उनको ऐसे बेकार समझकर अलग ना किया जाए, इनको विभिन्न रूपों में, विभिन्न चीज़ों में इनको उपयोग किया जाए और मिशनरी की इन इमारतों का भी उपयोग हमारे मिशन द्वारा मैं अनुरोध करता हूँ मिशन के अधिकारियों से भी इनको रीमेंटेन करने की कोशिश किया जाए और इनको दोबारा से इनको एक लाइब्रेरी के रूप में, एक छात्रावास के रूप में दोबारा से जागृत किया जाए।
मेरा सिर्फ समाज की।
धन्यवाद।